जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे channel ExMuslim Sahil Official पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। हाँ, एमडी इकराम साहब से पहले बात कर लेते हैं।
हाँ, ये, ये बड़ा अच्छा हुआ।
अरे एमडी इकराम भाई, क्या हालचाल?
हाँ साहिल भाई।
खुश हो गए?
हाँ ठीक है, आप बताइए, आप कैसे हैं?
हाँ मैं अच्छा हूँ। तुम प्राइवेट चैट में गालियां दे रहे थे, अभी एकदम कैसे है क्या है पूछ रहे।
आवाज एक मिनट ना, जरा फैन बंद करो।
हम्म, कर लो कर लो।
हाँ साहिल भाई बताइए, मौकफ बयान क्या रहे, मौकफ पॉइंट पे आए, पॉइंट पे।
आता हूँ आता हूँ, लेकिन आपके पीछे चड्डी सूख रही है, वो अच्छा नहीं दिख रहा, गंदा दिख रहा, उसको हटा दो ना।
कच्चा नहीं हुआ तो फिर से कलमा पढ़ोगे?
हाँ कच्चा नहीं है, क्या है वो, पक्का है?
हाँ? नहीं नहीं पूछ रहे हैं, कच्चा नहीं होगा तो फिर से कलमा पढ़ोगे? यही झूठ सच तुम्हारी खाली चलती है।
तो कच...
सुन लिया मैंने तुम्हारी सारी बकवास। हे हे हंसने का क्या मतलब है ये?
अरे कच,
हे हे की कौन सी बात है?
कच्चा नहीं है,
किधर है कच्चा?
कच्चा नहीं है तो पक्का है वो, क्या है?
हेलो हेलो <laughs> क्या हुआ ये? हे क्या है ये? कच्चा है?
क्या है वो?
नहीं नहीं मैं पूछ रहा हूँ, ये कच्चा है?
साड़ी लग रही है मेरे को।
तुम्हारे पास देखो, ए सुनो मेरी बात सुनो, तुम्हारे पास ना कोई ना लॉजिकल बात वगैरह नहीं है।
आप आपका आपकी पेटीकोट है क्या?
अरे सुनो मेरी बात, तुम्हारे पास कोई लॉजिकल वगैरह बात नहीं है।
आपका पेटीकोट है?
तुमने, अरे सुनो ना मेरी बात, मैं बोला ना तुम एक नंबर के बदतमीज आदमी हो, तुमको कोई चीज अक्ल शऊर नहीं हो।
अच्छा चलो। नहीं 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 नहीं।
और तुमने क्या लिखा, रिसर्चर हो, ये तमीज है तुमको बात करने की?
अच्छा चलो, अच्छा चलो, अच्छे से बात करते हैं, आप इतना भड़को मत।
नहीं नहीं ये तमीज है तुमको बात करने की? मैं क्या बोल रहा हूँ, ये तमीज है तुमको?
अच्छा अभी विक्टिम कार्ड खेलोगे?
तुम्हारे घर में माँ बहन तुम्हारी बातें सुनते हैं?
अरे तो चड्डी बोलने में, कच्चा बोलने में क्या आप तुमको हो गया?
मैं मैं जो बात पूछ रहा हूँ उसका जवाब दो साहिल, इधर उधर की बातें ना करो। सिंपल मैं जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब दो। तुम्हारे घर में तुम्हारे घर की औरतें ये सुनती हैं तुम्हारी?
नहीं नहीं सुनती है।
हाँ या ना? हाँ या ना?
नहीं सुनती है, नहीं सुनती है, बोला ना।
सवाल ठीक से सुनो और ठीक से जवाब दो, ज्यादा लॉजिकल नहीं बनने का, एकदम आराम आराम से जवाब देने का।
अरे नहीं सुनती है।
जो पूछा जाए वही बोलने का, जो नहीं पूछा जाए नहीं बोलने का। मैं पूछ रहा हूँ तुम्हारे घर में तुम्हारे घर वाले ये बातें सुनते हैं?
अरे तुम एमडी इकराम, एमडी इकराम, पहले तो शांत हो जाओ।
मैं अभी कहते देखो ज्यादा मीठा
आपको ऐसा क्यों लग रहा है?
देखो कंट्रोल मेरे हाथ में है, आप बैक स्टेज है, चिल्ला के मतलब नहीं है। आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि आप पुलिस वाले हैं और मैं चोर हूँ और आप रिमांड में मुझे लेके बिठा के इंटरोगेशन करने की कोशिश कर रहे हैं? हाँ एमडी इकराम भाई, ऐसा पेटीकोट पीछे लगा के, अगर वो कच्चा नहीं है तो पेटीकोट होगा आपका, ये पीछे लगा के इतना कॉन्फिडेंस में आप कैसे बात कर ले रहे हो? अभी अच्छे से नॉर्मल islam पे बात करोगे?
<laughs>
क्या खूबसूरत हंसी है यार,
टाटा पापा हो गया तुम्हारा।
क्या खूबसूरत हंसी है मेरे प्यारे भाई की।
बाबू भैया
अरे सुनो सुनो
बिल्कुल बाबू
कोलगेट
सुनो, ए भाई, ए भाई सुनो, मेरा एक
भैया
कोलगेट
दोस्त भी होगा शायद लाइन पे, उसको भी लो ना, उसको तुम्हारी फिरकी लेने में बहुत मजा है।
कोलगेट कोल ले ले लेके आओ लेके आओ लेके आओ लेके आओ लेके आओ इकराम लेके आओ इकराम लेके आओ लेके आओ लेके आओ लेके आओ लेके आओ, दोनों की फिरकी एक साथ,
वो बार बार मेरे को बोल रहा था, आज सुबह से बोल रहा था साहिल की फिरकी लेनी है, मेरे को जानना है। सुनना साहिल भाई मेरी बात सुनो ना। अरे यार तुम सुनते ही नहीं हो ना, मेरी बात सुनो ना। अरे साहिल भाई देखो, मेरे को खूब पता है तुम क्या कर रहे हो, ये सब बातें ना करो।
दो दोनों की फिरकी एक साथ लूंगा, लेके आओ।
तुमसे जो बात है कही जा रही है वो बात करो, मेरी बात सुनो। तुम ये जो जो बातें लता पता ये हंस रहे हो ना, ये ये लौंडे वाली ये बातें ना करो, जरा ना मेच्योर आदमी वाली बात करके दिखाओ, मेच्योर आदमी वाली बात करो, ये बच्चे वाली बात नहीं करो।
अच्छा islam पे बात करोगे? अच्छा islam पे बात करोगे?
पीछे कच्चा सूख रहा, आगे फला सूख रहा है, तमीज है तुमको बात करने
अच्छा चलो let's start, let's स्टार्ट.
अरे कहना क्या चाहते हो?
मैंने आ गया आपका, हाँ कैमरा आ गया। अभी आप चिल्लाएंगे नहीं, सुनो, आपको जो आप तमीज की बात कर रहे हो, आपके अंदर इतनी भी अक्कल नहीं है कि आपको साढ़े छह हजार, आप म्यूट पे है, चिल्ला के मतलब नहीं है। <laughs> फट गया भाई, ये फट गया है, म्यूट पे तो भी बोले जा रहा है। <laughs>
मैं बोला ना गरम तवे पे है।
अरे रुक जाओ भाई, पहले पहले एकदम पानी पी लो, पानी पी लो, ठंडा पानी पी लो। अरे म्यूट पे है, तुम्हारी आवाज नहीं आ रही दुनिया को। भाई ये कैसे दिमागी लोग, दिमागी अपंग लोग है भाई, इसको बोल रहा हूँ म्यूट पे है तो भी बोले जा रहा है। <laughs>
ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा ये।
इसके मुंह में पैदाइशी सुपारी है, ये तोतला है।
अच्छा थोड़ा खामोश हो जा भाई, आवाज नहीं आ रही है तो। अरे अच्छा सुनो, अभी थोड़े देर है ना, हाँ रुक जाओ, तुम्हारी आवाज नहीं आ रही, आप म्यूट पे बोल रहे थे। पढ़ाई लिखाई किए हो जिंदगी में, कभी पढ़े लिखे हो? थोड़ा चुप हो जाओ, सबर।
पता चल जाएगा कौन पढ़ा लिखा है, वो सब बातें ना करो, सबर नहीं।
हाँ तो सबर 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 सबर।
पहले ना जो बात किया है ना, नहीं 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 नहीं, मेरी बात सुनो, पहले मेरी बात सुनो।
इन्नल्लाहा मअस साबिरीन, इन्नल्लाहा मअस साबिरीन,
अरे यार सुनो, एक
यकीनन अल्लाह सबर करने वालों के साथ है।
मेरी मेरी बात सुनो, ये सब ना मेरी बात सुनो मेरे भाई, हेलो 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 मेरे भाई, तुमको ना कोई आलिम आदमी नहीं सुनता है, सुनो मेरी बात।
इन्नल्लाहा मअस साबिरीन, इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। अभी मेरे को जिन भगाना पड़ेगा। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द व ला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम।
अरे समीर, वसीम मेरे को ना बार बार फोन कर रहा, उसको बोलना मैं लाइव इधर हूँ, वसीम को बोलना कि मेरे को फोन ना करे अभी दस मिनट।
अर्रहमान अल्लमल Quran खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। भाई ये तो वाकई में जिन इनका भगा दिया, देखो शांत हो गए एकदम।
हो गया तुम्हारी बकवास,
ये काम किया ये द, ये आयतुल कुर्सी या
हो गया तुम्हारी बकवास। देख देख अरे साहिल भाई, साहिल भाई सुनो ना, मेरी बात सुनो ना। देखो यार, तुम्हारे देखो तुम्हारे ना किसी भी तुम्हारे तुम्हारे सुनो ना मेरी बात, ये यही तुम्हारी सबसे गंदी आदत है, तुम ना लोगों की बात सुनते नहीं।
ये जिन आ गया। तो अच्छे से बात करो। जिन भगाने की।
नहीं, तुम्हारी सबसे गंदी आदत है, तुम लोगों की बात नहीं सुनते। तुम इधर खाली पैसे बनाने के लिए हो, तुम्हारे अंदर कुछ है नहीं, ना हया है, ना शर्म है, ना तमीज है, ना बात करने का।
मैं करोड़ों बना लिया भाई।
और तुम क्या बात करते हो, और तुम क्या बात करते हो, तुम रिसर्चर हो। अरे तमीज तुमको है नहीं बात करने का। रिसर्चर चौदह सौ साल बाद आ गए, चौदह सौ साल बाद आए।
चड्डी, एक मिनट एक मिनट, ये चड्डी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, तुम तमीज की बात कर रहे हो एमडी इकराम, मुझे एक बात बताओ, अभी तुम म्यूट पे हो, रुक जाओ। तुम जो तमीज की बात कर रहे हो, तुमको इतनी तमीज है कि तुमको साढ़े छह हजार लोग देख रहे हैं, तुम ये बनियान पहन के बैठे हो, पीछे चड्डी सुखा रहे हो, ये कोई तमीज है? ये कोई तमीज है इस तरीके से? एक आदमी जब आता है बात करने के लिए तो अच्छे तरीके से आए ना। ये बनियान पहन के पीछे चड्डी सूख रही है और तुम दूसरे को तमीज से तमीज की बात सिखा रहे हो, ये कोई तरीका है आपका? आपको इतना भी नहीं समझ है कि जब आप म्यूट पे हैं तो आपकी आवाज नहीं आती, बोले जा रहे हो, बोले जा रहे हो, बोले जा रहे हो। islam पे बात करना है तो एकदम खामोश हो जाओ, islam पे बात करना है तो। फिर से अभी कलमा पढ़, फिर फिर से आयतुल कुर्सी पढ़ के इसका भूत उतारना पड़ेगा शायद भाई का। अच्छा अभी एकदम एकदम खामोश हो जाओ इकराम भाई, इकराम भाई एकदम खामोश, खामोश। अच्छा खामोश। islam पे बात करना है, islam पे बात करना है, पहले खामोश हो जाओ।
अच्छे पर बात करो, ज्यादा ओवर स्मार्ट मत बनो कि तुम स्मार्ट हो दूसरे लोग बेवकूफ है। ये जा दूसरे को अंडर एस्टिमेट करना, इधर लोगों को अंडर एस्टिमेट नहीं करना।
islam पे बात करना है।
उधर मेरी बात सुनो, अभी ये मैं तुम मैं तुम्हारे पास, मेरी बात सुनो साहिल भाई, मैं तुम्हारे पास, मैं तुम्हारे पास, मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारे पास इस्लामिक
ये देखो, तमीज से पहले कमीज लेके आओ, तमीज से पहले कमीज लेके आओ।
साहिल भाई चार बार आयतुल कुर्सी पर पढ़ना साहिल
टॉपिक पर बात करने के लिए आया।
अच्छा islam पे बात करेंगे आप, MD Ekram साहब, islam हाँ, चलो स्टार्ट।
अरे यार सुनता ही नहीं है ना। अरे तुम टाइम मत पास करो, टाइम पास करोगे मैं एग्जिट हो जाऊंगा। मेरी बात सुनो, मेरे पास इतना बकवास तुम्हारी बात सुनने के लिए टाइम नहीं है।
स्टार्ट।
मैं जो बात कर रहा हूँ करो।
चलो स्टार्ट करो, islam पे बात करो।
मैं क्यों आया था तुम्हारे पास, ज्वाइन क्यों किया?
islam पे बात करने आए हो?
ताकि तुम्हारे पास इस्लामिक नॉलेज चेक करूं। ये फाहिश नॉलेज लेके तुम घूम रहे हो।
ठीक है।
तुमने तुमने बात शुरू किया कच्छा से।
चलो इस्लामिक नॉलेज। शुरू करो इस्लामिक नॉलेज शुरू करो।
नहीं नहीं, पहले वो बात करो, या तो सॉरी बोलो। तुमने बात शुरू किया ना कच्छा से।
हाँ, तो सॉरी।
हाँ साहिल भाई, ये पहली बार नहीं है जब तुम्हारे मुंह से सॉरी कहा है।
तो कच्चा हटा दो पीछे से, पेटीकोट है तो हटा दो।
ये पहली बार नहीं है जो तुम्हारे मुंह से सॉरी सुना है।
अच्छा क्या है वो दिखाओ क्या है?
सुनो मेरी बात,
मैं सुना मैं भाई मैं सॉरी बोल दूँगा, पहले वो बताओ क्या है?
सुन लो, सुनो मेरी बात, सुनो मेरी बात सुनो। पहले पहले ये डिसाइड कर लो कि तुम सवाल करोगे कि मैं करूंगा, बीच में ऐसी बात नहीं होगी।
वो क्या है पहले बताओ? दोनों करेंगे, दोनों करेंगे सवाल-जवाब।
दोनों? अरे तुम तो बहुत रिसर्चर बन रहे थे, क्या हो गया?
हाँ, तो मैं सवाल करता हूँ।
आज भी मांग ही रहे हो
मैं सवाल करता हूँ, तुम जवाब दोगे islam के ऊपर।
क्यों? आज भी तुम मांग ही रहे हो? तुम तो रिसर्चर बने हुए थे अभी।
हाँ ना, इसी वजह से कह रहा हूँ मैं सवाल करूँगा islam के ऊपर और आप जवाब दोगे।
क्यों रिसर्चर बने हुए हो? इतने बड़े बड़े दावे किए हैं तुमने, तो तुम जवाब दो ना, भाग क्यों रहे हो?
चलो islam पे सवाल करो, islam पे सवाल करो।
चलो अभी कच्चा पेटीकोट नहीं करोगे ना, बदतमीजी वाली बात नहीं करोगे, पहले तय कर लो।
नहीं, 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 islam पे बात करेंगे, चलो।
हाँ ये वाली बात सही है। चलिए मैं पूछूं, आप पूछेंगे?
बोलो। अभी बोल रहे हो मैं पूछूँ islam पे?
मैं पूछूंगा ना, बुलाया आपने मुझे मेहमान तो मैं पूछूं।
तो फिर ये क्यों बोल रहे हो कि आप करोगे या मैं करूँगा?
चलो ठीक है, अभी आप नहीं करेंगे, मैं इंक्वायरी ऑफिस नहीं हूँ कि तुम जैसे लोगों को जवाब देता फिरूंगा। मैं सवाल करूंगा ताकि लोग समझ जाएं, ताकि लोग समझ जाएं कि तुम्हारी असल नॉलेज कितनी है।
अच्छा, मतलब शर्म आती है। islam के islam के एतराज़ पे जवाब देने शर्म आती है आपको?
<laughs> एक बात बताओ, बहुत हंसते हो दूसरे के बारे में। <laughs> अभी तो मैंने सवाल शुरू नहीं किया, तेरे फेफड़े फूलने लगे भाई।
भाई एक बार आयतुल कुर्सी और पढ़ दो भाई।
<laughs> अरे तुम्हारे फेफड़े फूल रहे हैं। सवाल अभी तो मैंने बोला नहीं, या तो तुम तय कर लो।
ये ये तो पब्लिक क्या बोल रही है? तुम्हारे मोमिन भाई बोल रहे हैं कि तुम प्लांटेड हो।
मेरी बात सुनो, पब्लिक का तुम्हारी सुन रही है। आज तुम्हारे पास सुनो, तुम्हारे बकवास सुनने कोई बहुत बड़े बड़े उलमा नहीं आते।
अच्छा तुम्हारे तुम्हारे रसूल जो है वो लौंडीबाज़ी क्यों करते थे?
सुनो, तुमको भी मालूम है, मेरे को भी मालूम है। और सुनो मेरी बात, इससे पहले जो आदमी चला गया ना, बहुत
तुम तुम्हारे रसूल लौंडीबाज़ी क्यों करते थे? तुम्हारे रसूल लौंडीबाज़ी क्यों करते थे? इसका जवाब दो।
और क्या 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 ज्ञान दिए, मेरे को मालूम है। गिने हुए तुम्हारे दो चार सौ साल पुराने जो कहानी है ना, वही सवाल लेके आए, कुछ नया लेके नहीं आए।
तुम्हारे रसूल और सहाबा सुनो तुम्हारे रस
मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, सवाल मैं
तुम्हारे रसूल और सहाबा लौंडीबाज़ी क्यों करते थे? इसका जवाब दो।
बोला ना, तुम्हारे पास आओ कोई टॉपिक नहीं है तुम्हारे पास, तुम्हारी टोटल नॉलेज मैं जानता हूँ।
हाँ, तो इसका जवाब दे दो।
सुनो, तुम ना ये बेवकूफ लोगों को, मेरी बात सुनो, ये बेवकूफ लोगों का ये जो दुकान खोल के रखा ना, इसे रोज आते हैं लोग।
इसका जवाब दे दो।
मेरी बात सुनो, तुम्हारे पास कोई लॉ, कोई लॉजिकल बात नहीं है।
अच्छा तुम्हारे रसूल और सहाबा लौंडीबाज़ी क्यों करते थे?
तुम्हारी बात है, तुम्हारे रसूल ऐसा क्यों करते थे, तुम्हारे फलाना क्यों, ये बात मत करो। मेरे सवाल का जवाब दो ना, रिसर्चर हो ना तुम, ऐसे बदतमीजी वाली बात करते हो तुम।
ये बदतमीज़ी है?
ऐसे,
तो जो कर रहा था वो बदतमीज़ी कर रहा था या नहीं कर रहा था?
अरे मेरी बात सुनो ना, ऐसी ऐसे बात करते तुम।
घर में भी ऐसे ही बात करते हो तुम?
अब जो लिखा है वही बात करूँगा।
अरे तुम घर में भी ऐसे ही बात करते हो, ऐसे ही टॉपिक शुरू होती है। तुमने कुछ नहीं पढ़ा, याद रखना, तुम अभी बहुत छोटे हो।
नहीं, मेरे घर में मे मेरे घर में रसूलुल्लाह सुनो, सुनो, सुनो।
कुछ
मेरे घर में रसूलुल्लाह जैसे लोग नहीं है जो मुझे इस तरीके की बात करने की ज़रूरत पड़े। समझे अभी?
अरे यार सुनो मेरी बात सुनो, ये बार बार म्यूट कर देना, हटा कर देना, फिर अपनी बातें करना, ये सब ना करो।
आप तो भाई जवाब दे दे।
कंटिन्यू करो या खत्म करो। मेरी बात सुनो पहले ना, तुम मुझे मेरी बात सुनो, इस्लामिक टॉपिक पर बात करनी है ना तुमको, इस्लामिक टॉपिक पर बात करनी है ना।
कंटिन्यू करो। ये बताओ कि रसूलुल्लाह और सहाबा लौंडीबाज़ी क्यों करते थे? हाँ, रसूलुल्लाह और सहाबा लौंडीबाज़ी क्यों करते थे?
देखो मैं बोला ना, तुम्हारी ना जबान ठीक नहीं है। कारण क्या है मैं तुमको बताता हूँ। असल में पढ़े लिखे आदमी नहीं हो।
मैं साबित करूँगा भाई।
सुनो मेरी बात, तुम पढ़े लिखे, मेरी बात सुनो ना, तुम पढ़े लिखे आदमी नहीं हो, तुम्हारे पास गिने हुए, मेरे मेरी बात सुनो ना पहले मैंने तुमने क्या बोला था, मैंने तुमसे पहले ही पूछा था, या तो तुम सवाल करोगे या तो मैं सवाल करूंगा, और तुम बोल रहे हो कि मैं रिसर्चर हूं, तो इस हिसाब से तो सवाल मेरा बनता है, तुम्हारा तो कुछ नहीं बनता है।
मैं साबित करूँगा। अरे मैं साबित करूँगा, तुम सवाल तो उठाओ इस पे। हाँ। हाँ, मैं कर रहा हूँ चलो। मैं करता हूँ सवाल। चलो लौंडीबाज़ी पे सवाल करो।
तुम इतने बड़े स्कॉलर हो।
लौंडीबाज़ी पे सवाल करो islam की।
बस हो गया तुम्हारी ना। मैं अरे तुम्हारी देख, मैं साहिल भाई मेरी बात सुनो, साहिल भाई मेरी बात सुनो, तुम्हारी ना सारी मालूम है, तुमको कुछ नहीं आता है, तुमको खाली बदतमीजी करना है तुमको।
अरे दे रहा हूँ मौका। अच्छा एक काम करो, एमडी MD Ikram MD Ikram मैं मौका दे रहा हूँ। मैंने आज तक जितने सुन लो पहले मैं आपको अभी मौका दे रहा हूँ, ओपन हैंड दे रहा हूँ, सुन लो। मैंने आज तक जितने टॉपिक्स उठाए हैं, जिसमें मैंने ऐतराज़ रखे हैं, उस पे से कौन से टॉपिक पे आपको सवाल करना है, please go ahead.
Sahil मेरी बात सुनो, मेरी मेरी बात सुनो, तुम दूसरे को चांस मत दो, मैं रोज लोगों को चांस देता हूँ, तुम्हारे जैसे लोग उधर आते हैं यार।
Golden chance.
सुनो वो सब बातें मत बताओ, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो ना, तुम बाद में ये पता करना मैं कौन हूँ, छोड़ो।
गोल्डन चांस. नेता-वेता हो क्या?
मैं तुमसे जो पूछ रहा हूँ, सबसे पहले ये बताइए, मुंह पर मास्क क्यों लगाया है
किसने?
तुमने?
तो क्या हो गया उससे?
ये फोटो तुम्हारे मुंह पर मास्क लगा के क्यों होता है? तू सच्चा है भाई तो जरा खुल के ना मार्केट में।
क्यों क्या प्रॉब्लम है? दिक्कत क्या है तुमको? दि दिक्कत क्या है तुमको?
अच्छा चलो कोई बात नहीं, वो पर्सनल सवाल है, वो नहीं करना चाहिए। ओके अब मैं तुमसे नहीं नहीं छोड़ो मत बता, नहीं नहीं सुनने में।
नहीं पर्सनली मैं जवाब देता हूँ मैं जवाब देता हूँ। नहीं, मैं नहीं, नहीं, अभी तुमने फर्स्ट सवाल पूछा है, आपने कहा था मैं सवाल करूँगा, मेरे से जवाब ले लो। ठीक है, अभी आप जवाब लोगे। आपने कहा था मैं सवाल करूँगा और आप जवाब दोगे।
देखो साहिल भाई मेरे पास इतना टाइम नहीं है, सुनो मेरी, सुनो मेरे मोबाइल की ना बैटरी लो हो रही है, मेरी बात।
आपने एक सवाल किया आप यार कैसा इंसान है यार? मैं सवाल कर रहा हूँ तो उसका जवाब भी नहीं दे रहा है। खुद ने एक सवाल किया उसका जवाब नहीं ले रहा है। ये आदमी खाली टाइम पास करने के लिए आया है या बेइज़्ज़ती कराने के लिए आया अपनी? एमडी इकराम साहब, अभी आपने एक सवाल किया ना?
यूट्यूब पर आने से तुम बहुत बड़ा महान आदमी नहीं बन जाओगे, बड़े बड़े लोगों को महान को देखा है।
आपने अभी एक सवाल किया कि मैं मुँह पे मास्क क्यों लगाता हूँ? ये आपका सवाल था ना?
एक मिनट एक मिनट साहिल भाई, एक मिनट, फटाफट ले जाओ।
ठीक है।
हाँ तो साहिल भाई एक बात बताओ, इस्लामिक टॉपिक पर बात करेंगे आप कि लन फन बात करेंगे?
आपने एक सवाल किया उसका जवाब दूँ?
वो बात करो।
सुनो, आपने एक सवाल किया उसका जवाब दे रहा हूँ अभी।
मैं पूछ रहा हूँ, मैं नॉट इंटरेस्टेड, उसमें मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, जाने दो, तुम्हारा पर्सनल है, वो तुम्हारा पर्सनल है।
आपने ये सवाल क्यों नहीं क्यों सवाल किया फिर आपने? फिर आपने अपना चांस क्यों दिया?
मेरी बात सुनो, मेरी बात
अरे सवाल पूछ रहे हो, जवाब लेने में इंटरेस्टेड नहीं हो तो सवाल पूछ क्यों रहे हो?
आपका फिर चांस चले गया, अब मेरा सवाल मेरा सवाल करने का मौका। या तो मेरे सवाल का जवाब लो या तो मुझे सवाल करने दो। क्या करना है डिसाइड कर लो।
मेरी बात सुनो ना, मेरी मेरी बात सुनो ना। तुम रिसर्चर क्या लिखे हो कि मैं रिसर्चर हूँ इस्लाम।
हाँ, तो आपने अभी एक सवाल किया एमडी इकराम साहब।
इस हिसाब से इस हिसाब से तुम्हारी लैंग्वेज तो रिसर्चर वाली लग नहीं रही, कोई पढ़े लिखे आदमी वाली लग नहीं रही। चलो ये भी बात छोड़ देता हूँ, चलो शुरू करें,
आप हाँ, आपने एक सवाल किया उसका जवाब लो। आपने पूछा कि मैं मास्क
शुरू करें। नहीं, मैं मैंने सवाल किया था ना, मैंने सवाल किया था ना, मुझे उसका जवाब जानने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, काम की बात करें।
हाँ। हाँ। ए भाई, ये क्या कोई खेल तमाशा चल रहा है कि तुम पहले सवाल कर दोगे और बाद में बोलोगे मुझे इंटरेस्ट नहीं है जानने में। ये कोई खेल तमाशा चल रहा है क्या? आपने जब सवाल किया है तो आप उसका जवाब लेंगे, अच्छे से जवाब को सुनो।
<laughs>
आपने पूछा कि मैं मास्क लगा के क्यों रहता हूँ?
साहिल भाई, साहिल भाई सुनो ना, सुनो ना, ये
मास्क लगाने की वजह ये है क्योंकि islam के वजह से जो islam के मानने वाले हैं, वो बिल्कुल पागलपन की इस चरम सीमा पे पहुँच जाते हैं कि जो islam की सच्चाई किसी को बताए, उसकी जान के दुश्मन बन जाते हैं। और तुम्हारे रसूलुल्लाह ने कहा है कि जो islam छोड़ दे, उसको कत्ल कर दो और इसको सीरियसली लेके तुम्हारे मोमिन हज़रात जो है, वो किसी का भी गला काट सकते हैं और चूँकि मैं islam की हकीकत बता रहा हूँ, इस वजह से मुझे इस बात का डर है कि कोई भी सरफिरा मोमिन रसूलुल्लाह की इन बातों को लेकर मेरा कत्ल कर देगा। इस वजह से मैं मास्क पहनता हूँ। अब मुझे इस पे आप काउंटर करिए।
सुनो ना, मेरी बात सुनो, खत्म करो ये। चलो वन टू वन आते हैं, इस्लामिक नॉलेज तुम्हारा चेक करते हैं।
नहीं, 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 मैंने मैंने जवाब दिया इसका इसका आपको इस पे क्या कहना है? क्या आप मेरी बात से एग्री करते हैं?
मैं मैं तुम्हारी बात जवाब ही नहीं सुना ही नहीं, मुझे चाहिए ही नहीं था वो जवाब। सुनो मेरी बात, अभी मेरी बात सुनो।
<laughs>
अरे हंसो मत यार, तुम्हारे पास कोई नॉलेज नहीं है। आओ ना जरा बात करते ना, चेक करते ना तुम्हारा नॉलेज। तुमने इतने लोगों को जो ये हंगामा बर्पा कर रखा है, जरा
मैंने मैंने सुनो, मैंने अभी एक जवाब दिया, भाई बोल रहा है कि मैं मुझे इस पे बात ही नहीं करना है, मैं सुन ही नहीं रहा हूँ, खत्म हो गया है। मैंने आपको सुनो, अगर आपने नहीं सुना है तो सुनो। आपने ये सवाल किया था मुझसे कि आप चेहरे पे मास्क क्यों पहनते हैं? उसकी वजह islam है।
islam में अल्लाह के रसूल कहते हैं कि जो अपना islam छोड़ दे, दीन बदल दे, उसको कत्ल कर दो। और उसके साथ-साथ एक नाबीना सहाबी ने अपनी जो स्लेव थी वो रसूलुल्लाह के बारे में उल्टा-सीधा कहती थी, तो उसका कत्ल कर दिया और रसूलुल्लाह ने कहा कि इसकी कोई सज़ा नहीं, इसके खून का कोई सज़ा नहीं। इस वजह से मैं मास्क पहन के घूमता हूँ क्योंकि कोई रसूलुल्लाह की सुन्नत पे अमल करके कहीं मेरा कत्ल नहीं कर दे, इस वजह से मुझे मास्क लगाना पड़ता है। इस पे आपको क्या जवाब देना है? क्या आप मेरी बात से एग्री करते हैं या नहीं करते?
One sided one way communication नहीं करता साहिल, याद रखना। मेरे को म्यूट करके, मेरे को साइड करके, तुम अपनी बात करके चार आदमी को आप सिंपैथी वो सब बात नहीं करो ना।
अभी इसी वजह से मौका दिया हूँ। क्या इस जवाब से
अपना इस्लामिक जो नॉलेज है ना उसको उसको जरा सा लाओ मार्केट में, जरा मैं चेक तो करूं कि तुम सही में तुम्हारे पास नॉलेज है कि नहीं है, तुम्हारे पास नॉलेज है या नहीं है वो
क्या क्या इस बात से एग्री करते हो या नहीं करते हो? अच्छा चलो, एक सवाल के सुनो, एक सवाल के जवाब से तो ये भाग गए। That means he is agreeing with me कि ये एकदम कट्टर मज़हब है, ठीक है? इस वजह से भाग रहे। Second question, please go ahead.
देखो।
Next question.
तुम टाइम मत पास करो, ये टाइम पास करने का जो तुमने तरीका रखा है ये ठीक नहीं है, लोग सुन रहे हैं तुमको।
Next question.
ये बेवकूफी वाला जो बातें कर रहे हो ना ये सब नहीं करो।
Next question.
देखो मैं मेरे से सीरियस बात करो, ये मेरे को म्यूट करो, साइड करो, ये वाला काम नहीं करो।
Next question. Next question.
सिंपल आओ, सिंपल सिंपल। अब शुरू करें तुम्हारी नॉलेज।
हाँ, हाँ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन।
चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन तो अभी शुरू नहीं हुआ साहिल। एक बात बताओ
हो गया नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ।
कि पहले आप, सवाल मेरा ये है कि पहले आप मुसलमान थे?
हाँ, बिल्कुल था।
प्रूफ करो।
प्रूफ करो, मेरी आइडेंटिटी सबके सामने है।
वो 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 वाली बात नहीं चलेगी, मुंह से अभी प्रूफ करो, सब लोग सुन रहे हैं, प्रूफ करो।
हाँ, मैंने बताया ना मेरी आइडेंटिटी सबके सामने है और आपके आपके आप लोगों के मुफ्ती साहब खुद इस बात का इकरार कर चुके हैं कि मैं एक मुसलमान था।
हाँ फिर क्या बात कर रहे हो, प्रूफ करो। हाँ मैंने बताया क्या, प्रूफ करो।
मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजिदी साहब की मेरे साथ डिस्कशन हुई थी।
<laughs> साहिल साहिल साहिल, पहले प्रूफ।
खत्म, खत्म, दिमागी अपंग खत्म हो गया तू। खुद मुफ्ती यासीन नदीम अल वाजिदी साहब ने कहा कि तुम्हारे बारे में तुम्हारे वहां के लोगों ने मुझे कांटेक्ट किया था कि एक लड़का है, मुसलमान है, तबलीग का काम करता है, दावत व तबलीग करता है, उसके जहन में islam को लेके कुछ सवालात आ रहे हैं, बराए मेहरबानी आप इनसे बात करें ताकि ये islam से बाहर ना निकल जाए। मुफ्ती साहब कहते हैं कि उस वक्त मैंने उस चीज़ को सीरियसली नहीं लिया क्योंकि मेरे पास आ, मेरे पास वक्त नहीं था, मैंने सीरियसली नहीं लिया। अगर मैं सीरियसली ले लिया होता तो आज शायद तुम मुर्तद नहीं होते। तो भाई मेरी गवाही तो खुद मेरे दुश्मन जो अपने आप मतलब मुझे अपना दुश्मन मानते हैं वो खुद दे रहे हैं तुम्हारे सेकंड सवाल का जवाब।
देखो मैं तुमको बार बार बोल रहा हूँ, देखो तुम मेरे साइड में करके तुम बात नहीं करो।
आप बोलो इसमें क्या प्रॉब्लम? अरे मैं क्योंकि तुम एक नंबर के डंगर हो, तुम सुनते नहीं हो और तो भाई का मैंने सेकंड सवाल का भी जवाब दे दिया है।
जी।
क्या आप मेरे जवाब से मुत्तफ़िक है कि क्या प्रूफ़ चाहिए आपको?
साहिल तुम डिस्टर्ब उस्टर्ब हो या कुछ नॉलेज है तुमको कि ऐसे ही ये लगा रखा है ये मदद खाने की गप? कुछ नॉलेज वॉलेज लेके बैठे हो या इसी टाइम पास चल रहा है तुम्हारा?
इकराम भाई, देखो अच्छा इकराम भाई देखो, पहली बात तो है ना आप तवे पे मत बैठो।
नहीं नहीं नहीं, सुनो सुनो, ये ये सिस्टम से खेलने वाली काम ना करो। नहीं अगर तुमको बात नहीं करनी है ना, पहले तुमने सवाल का जवाब नहीं दिया।
अच्छा साहिल भाई इनको मार्को को बोलिए जरा या तो लीव कर देंगे या बैन कर दीजिए।
तुम्हारे नजदीक मैंने तुम्हारी बात तसल्ली से सुनी, अभी मेरी बात लोगों को सुनने दो। तुम्हारी बात तसल्ली से सुना ना, अब मेरी बात लोगों को सुनने दो।
हाँ, सुनाओ।
चलो, तुम्हारे नजदीक किसी आदमी का मुसलमान होना किसी थर्ड पार्टी की गवाही से साबित होता है, बराबर?
हुँ। नहीं, ऐसा नहीं है।
तो तुमने क्यों कहा कि तुम्हारे मुफ्ती ने, मेरी बात सुनो, बीच में नहीं बोलो, तुमने फिर ये क्यों कहा, तुमने बताया नहीं कि तुम, मैंने तुमसे क्या पूछा कि तुम प्रूफ करो, तुम प्रूफ नहीं किए।
एक इंसान अगर खुद
तुमने क्या कहा, फला साहब ने मुझे मुसलमान कहा था लिहाजा आप मान लें मुझे।
अच्छा, मैं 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 बताता हूँ मैं बताता हूँ आपको जवाब देता हूँ।
<laughs> मैं मैं सिर्फ एक सवाल किया, वापस वही सवाल कर रहा हूँ, आप मुस्लिम थे पहले, हाँ या ना?
मैं हाँ, मैं मैं उसी का जवाब दे रहा भाई। मैं उसी का जवाब दे रहा। मैं islam छोड़ने से पहले मैं अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की तौहीद और रसूलुल्लाह की रिसालत पे ईमान लाता था। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इस कलमे को दिल से मानता था, इकरार भी करता था। इस वजह से मैं ये आपको कह रहा हूँ कि मैं मुसलमान था, लेकिन अब मैं इसको नहीं मानता हूँ, इस वजह से अब मैं मुसलमान नहीं हूँ। अब बताइए इस पे क्या सवाल है? या आप मुझे बता दें कि किस तरीके से किसी का मुसलमान होना साबित होगा?
एक नहीं नहीं, एक बात है, आपके नजदीक यही है ना कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह किसी ने बोला तो वो मुसलमान हो जाएगा, बात सही है?
दिल से इकरार अ, ज़बान से इकरार और दिल से भी उसको मानना पड़ेगा।
चलो ये भी बात मान लेता हूँ, आपके नजदीक यही है,
हाँ, मैंने बताया ना यही है।
हाँ या ना बोलो शर्मा।
आप अगर ये नहीं है तो क्या है?
साहिल सर इनसे पूछ लीजिए एक बार कि मुसलमान होने का क्या है?
मैं पूछ मैं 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 सिंपल एक सवाल पूछ रहा हूँ, मैं सिंपल एक सवाल, आपके नजदीक यही है, हाँ या ना बोलो ना।
हाँ, यही है। अगर ऐसा नहीं है तो क्या है आप बताइए?
ये आपने होशो हवास में पढ़ लिख करके किया था? मैं मैं पूछ रहा हूँ, बताओ ना, मैं पूछ रहा हूँ, ये आपने होशो हवास में पढ़ लिख करके ये पढ़ा था या ऐसे ही तकलीद किया था कि बाप दादा परदादा आपके मुसलमान थे तो आप थे?
जी, जी, बिल्कुल। नहीं, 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 बिल्कुल होश-हवास में मैंने इस कलमे को पढ़ा भी और इस कलमे को अपने दिल से इकरार भी किया। अल्लाह की कुदरत पर और रसूलुल्लाह की रिसालत पर मैं पूरी तरीके से होश-हवास में ईमान लाया था। क्या मैं मुसलमान था या नहीं था?
अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, जो जो पूछ रहा हूँ उसी का मुझे जवाब देना कि ये जो आपने कलमा पढ़ा है, मैं जो सवाल पूछ रहा हूँ वो आप सवाल मैं पूछूंगा, जवाब देना है आपके जिम्मे है, आपने पहले ही बोल दिया है।
क्या मैं मुसलमान था या नहीं था? मैंने आपने जब सवाल किया 1 मिनट 1 मिनट, 1 1 क्या मेरी बात से आप एग्री करते हैं क्या नहीं करते हैं?
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि ये आपने कहाँ पढ़ा था, ये आपने कहाँ पढ़ा था? मेरा सवाल ठीक से, आप स्कॉलर है ना, अपने आप को लोगों को बोल रहे हो, जाहिलों को जमा करके ये बोल रहे हो कि मैं स्कॉलर हूँ।
भाई फालतूगिरी नहीं, बहुत आपको झेल लिया।
पूरे पूरे पागल है। नहीं, इनसे पूछना था ना कि आप बता दीजिए क्या बोलना चाहते हैं, मुसलमान कैसे साबित करेगा खुद को?
आप वही। जब आपने एक सवाल किया, आपने 3 मेरे ख्याल से 3 सवाल आपने कर लिए, मैं जब जवाब दे रहा हूँ, क्या आप उससे एग्री करते हैं या नहीं एग्री करते? अगर नहीं एग्री करते हैं, तो आप किस हिसाब से या आपके नज़दीक मुसलमान होने का क्या क्राइटेरिया है, आप वो भी नहीं बता रहे हैं। आपको ये लास्ट चांस दिया जा रहा है, उसके बाद हम आपको निकाल देंगे, आप एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी अ, खो दोगे islam की तबलीग करने की, आपको 8000 लोग देख रहे हैं।
बस।
ठीक है, ये लास्ट मौका है। अगर आप ये बात
गोल्डन अपॉर्चुनिटी खो दोगे। मैंने सवाल फिर से पूछा, फिर पूछ रहा हूं मैं आपसे, मैं पूछ रहा हूं ये आपने कहाँ पढ़ा? गूगल मत सर्च करो, तुम मुझे साइड उड करके उधर गूगल सर्च मत करो, मेरे को मालूम है।
क्या कहाँ पढ़ा? क्या कहाँ पढ़ा?
ये जो आपने पढ़ा, ये सारी चीजें जो मुसलमान होने के लिए आपने मुझे बताया क्राइटेरिया, ये आपने कहाँ पढ़ा?
इससे आप एग्री करते हैं या नहीं करते, पहले ये तो बताओ कि मैं मुसलमान भाई ये लास्ट लास्ट मौका लास्ट मौका।
मैं आपसे जो पूछ रहा हूँ वो बताइए कहाँ पढ़ा, किस किताब में पढ़ा, वो किताब का हवाला चाहिए। वो बेवकूफी वाली बात ना करो। वो।
ये आपके पास लास्ट मौका था।
बोलिए। मदरसे में पढ़ा था। <laughs> यार ये क्या बकवास।
नहीं, ये आपके पास लास्ट मौका था, आपने जो जवाब तलब किया मैंने दिया, उस पे ना आप कन्फर्म कर रहे, ना आप उसको रिजेक्ट कर रहे। आपने ये कहना है कि हाँ, मैं मुसलमान था या नहीं था, या आप अपना क्राइटेरिया बताएँ, लेकिन आप मौका खो चुके। अभी घर पे जाके जो पीछे आपका पेटीकोट था, वो मुँह पे ओढ़े और जाके चुपचाप सो जाएँ। आपके बस की बात नहीं है। आपको बहुत ज़्यादा एक्सपोज़ हमने ऑलरेडी कर दिया है। Thank you so much.
मुझे लग रहा है Adam sir कि ये अ, साहिल सर ये जो नीचे comment आया ना, वो देखकर ये शायद प- परखता है कि कौन मोमिन है, कौन मोमिन नहीं है।
हाँ। <laughs>
<laughs> जब बंदा इतना सबूत दे रहा है।
अरे बाप रे बाप! अभी इसका देखो मैंने मैंने उसको एक सवाल दिया, उससे भागा, फिर खुद सवाल किया, उसका जवाब मैंने दिया, उससे भागा, फिर तीसरा सवाल किया, मैंने उसका जवाब दिया, उससे भागा।
<chuckles>
तो भाई तुम करने क्या आए हो?